Good morning students. Today we will start our new chapter एकादश पाठ मतलब इलेवेंथ लेसन ग्यारहवा पाठ। शीर्षक है अमर गृहात् गच्छति मतलब अमर घर से जाता है। बच्चों, इस अध्याय में अपादान कारक पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। यह अलग अलग होने के अर्थ में इसका प्रयोग होता है। तो जिस प्रकार मैंने यहाँ पर नंबर दिया है वन टू थ्री फोर, इस प्रकार आप लोग बुक में नंबर दीजिए और एक एक करके हम लोग इसका हिंदी अर्थ देखेंगे। अमर गृहात् गच्छति, सः विद्यालयं गच्छति, तत्र सः पठति, ततः सः विद्यालयात् आगच्छति। इसका हिंदी अर्थ है अमर घर से जाता है, वह विद्यालय जाता है, तत्र सः पठति तो वहाँ वह पढ़ता है, ततः सः विद्यालयात् आगच्छति तो फिर वह विद्यालय से आता है। बच्चों, यहाँ पर गृहात और विद्यालयात जो है ये अपादान कारक पंचमी विभक्ति है। इसका अर्थ है अलग होना में हो जैसे कि गृहात मतलब चित्र में हम लोग देख रहे हैं कि घर से कहाँ जा रहा है, घर से अलग होकर ये कहाँ जा रहा है, विद्यालय जा रहा है। इस प्रकार यहाँ पर विद्यालय मतलब ततः स मतलब फिर वह विद्यालय से आता है, मतलब वह पढ़ाई करने के बाद वह विद्यालय से अलग होकर फिर अपने घर वापस आता है। अच्छा, अब हम लोग देखेंगे दूसरा नंबर, अमर कुत्ता आगच्छति मतलब अमर कहाँ से आता है। सह विद्यालयात् आगच्छति, वह विद्यालय से आता है। पश्य तत्र अमरस्य विद्यालय, पश्य मतलब देखो, देखो वहाँ अमर का विद्यालय है। विद्यालय समीपे अस्ति, विद्यालय निकट में है, समीपे मतलब निकट में है। तीसरा नंबर, सायं अमर क्रीड़ा क्षेत्र गच्छति मतलब शाम को अमर खेल का मैदान जाता है। तत्र सः क्रीडति मतलब वहाँ वह खेलता है। सः कंदुकेन क्रीडति मतलब वहाँ वह गेंद से खेलता है। ततः स क्रीड़ा क्षेत्रात् आगच्छति मतलब फिर वह खेल का मैदान से आता है या खेल मैदान से आता है। चौथा नंबर है, यदा अमर खेलति तदा कंदुकः पतति मतलब हिंदी अर्थ है जब अमर खेलता है तदा तब गेंद गिरता है।
कंदुकः कुतः पतति, गेंद कहाँ गिरता है या कहाँ से गिरता है। कंदुकः हस्तात् पतति, गेंद हाथ से गिरता है। बालकः वृक्षात् पतति, लड़का वृक्ष से गिरता है। बच्चों, वृक्षात् हस्तात् तो से के अर्थ में प्रयोग किया गया है। कुतः मतलब कहाँ से। अब हम लोग देखेंगे पांचवा नंबर। मम मातुलः विदेशं गच्छति। मातुल मतलब होता है मामा, मेरा मामा विदेश जाते हैं। तत्र सः कार्यं करोति, वहाँ वह काम करते हैं। बच्चों यहाँ पर करोति करता है होगा, लेकिन मामा हम इन्हें आदर देते हैं, सम्मान देते हैं, इसलिए होगा वहाँ वह काम करते हैं। अद्य सः विदेशात् आगच्छति। अद्य मतलब होता है आज, आज वह विदेश से आता है या आते हैं। सः वायुयाने आगच्छति मतलब वह हवाई जहाज से आते हैं या हवाई जहाज से आता है। छठा है जनक आपणं गच्छति मतलब पिताजी दुकान जाते हैं। सः मिष्ठान्नम आनयति, वह मिठाई लाते हैं। सः आपणात् मिष्टान्नम आनयति, वह दुकान से, आपणात् मतलब हो गया दुकान से मिठाई लाते हैं। अहम आपणात् कंदुकम आनयामि मतलब मैं दुकान से गेंद लाता हूँ। सेवेंथ नंबर है एष ग्रामः, अब यह गांव है। तत्र कूपः अस्ति, वहाँ कुआं है। महिला महिला जलम आनयन्ति मतलब महिलाएं या औरतें जल लाती हैं। चित्र में हम लोग देख रहे हैं बच्चों। ता कूपात् जलम आनयति, ता ये महिला के लिए है भोजन, ता कूपात मतलब है कुआं से जल लाती है। बच्चों जिस प्रकार मैंने इसका हिंदी अर्थ बताया है नंबर वन टू करके, सबसे पहले इसका संस्कृत सेंटेंस लिखना है, उसके बाद इसका हिंदी अर्थ।
इस प्रकार। और जब पहला कंप्लीट हो जाए तो दूसरा संस्कृत सेंटेंस लिखना है, उसके बाद ही इस हिंदी अर्थ को लिखना है। इसे अपने स्कूल की संस्कृत की कॉपी में अच्छी तरह से लिखना है।